हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत आप सभी का All Time Toppers पर एक और नए लेटेस्ट अपडेट वीडियो के साथ। आशा करता हूं, उम्मीद आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे। इस वीडियो में चर्चा का विषय होने वाला है rajasthan सीटी स्नातक स्तर परीक्षा 2024 पेपर कंप्लीट हो गया। अब ऐसे में पेपर होने के बाद स्वाभाविक है साथियों, कर्मचारी चयन बोर्ड के अब तक के लगभग जो चार से पाँच शिफ्टों में जितने भी एग्जाम हुए हैं, लगभग सभी एग्जाम में यहाँ पर हमें नॉर्मलाइजेशन देखने को मिला है। तो ऐसे में स्वाभाविक है कि सीटी स्नातक में भी आपका नॉर्मलाइजेशन देखने को मिलेगा। अगर ऐसे में सीटी में नॉर्मलाइजेशन होता है तो किस शिफ्ट को यहाँ पर साथियों फ़ायदा होने वाला है, कौन सी शिफ्ट को यहाँ पर होने वाला नुकसान, और इसके अलावा जो चालीस परसेंट यहाँ पर एक क्राइटेरिया निश्चित किया गया था, चालीस परसेंट पैंतीस परसेंट, तो चालीस परसेंट और पैंतीस परसेंट आने पर भी नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया के माध्यम से अभ्यर्थी किस प्रकार हो सकते हैं बाहर, ए टू जेड संपूर्ण जानकारी आपको इसी वीडियो में मिलने वाली है। वीडियो को कंप्लीट वॉच करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको आने वाले हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए साथियों करते हैं चर्चा की शुरुआत। तो जैसा कि एक तो यहाँ पर मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, काफ़ी जैसे कि यूट्यूबरों के माध्यम से आप अभ्यर्थियों को यहाँ पर साथियों बेवकूफ़ बनाया जा रहा है कट ऑफ को लेकर, ठीक है। थंबनेल लगाया जा रहा है कि कट ऑफ क्या रहने वाली है, देख लो कट ऑफ इतने नंबर आ रहे तो होंगे पास, ये वो है। तो ऐसा कुछ भी नहीं है साथियों, इसकी कोई कट ऑफ नहीं जाती है, क्योंकि बोर्ड ने यहाँ पर पहले ही कर दिया general, E W S, S, M B C, O B C, इनके लिए यहाँ पर चालीस परसेंट क्राइटेरिया कर दिया है कि जो भी चालीस परसेंट क्वेश्चन ठीक करेगा, यानी कि नंबर लेकर आएगा, उसका सीटी क्लियर हो जाएगा। और सीटी की बात आप सभी को पता है तीन से चार साल रहने वाली है। इसके अलावा यहाँ पर एस सी और एस टी के लिए ये क्राइटेरिया साथियों थर्टी फाइव परसेंट रहने वाला है, यानी कि जो यहाँ पर जनरल, ओबीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस वाले अभ्यर्थी हैं, इनको यहाँ पर साथियों डेढ़ सौ में से जो क्वेश्चन राइट करने यहाँ पर इनको करने, यानी कि चालीस परसेंट, यानी कि साठ क्वेश्चन इनके यहाँ पर ठीक होने चाहिए। जबकि यहाँ पर आ, आ, बात करते हैं इनके बारे में, एस सी एस टी के बारे में, यानी कि इन कैटेगरी में एक सौ बीस नंबर आने चाहिए। जिस भी अभ्यर्थी एक सौ बीस नंबर आ रहे हैं उसका पेपर क्लियर है, जबकि यहाँ पर जिस भी अभ्यर्थी के एक सौ पाँच नंबर आ रहे हैं एस सी एस टी में, उसका पेपर यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। अब ऐसे में वो अभ्यर्थी जो भी आगे की तैयारी करना चाहता है, जैसे कोई पटवारी करना चाहता है तो पटवारी की तैयारी भी से स्टार्ट कर दे सिलेबस के अकॉर्डिंग, और वीडियो की तैयारी जो भी अभ्यर्थी करना चाहता है वो वीडियो की तैयारी भी से स्टार्ट कर दे, क्योंकि अब आपको पता है साथियों जल्दी यहाँ पर पटवारी भर्ती तो हमें जल्दी से जल्द देखने को मिल जाएगी। ये बात कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष आलोक राज के द्वारा बता दी भी गई है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर कि जो फ़ायदा होने वाला है, किस शिफ्ट को यहाँ पर फ़ायदा होने वाला है, किसको नुकसान होने वाला है। यदि एक बार लेवल की बात करते हैं हम पेपर के लेवल की, तो आपको पता है साथियों जो यहाँ पर फर्स्ट पारी का जो पेपर था उसका जो लेवल है वो बहुत इजी लेवल था, ज़्यादा यानी कि कह नहीं सकते कि मॉडरेट लेवल। इसके अलावा सेकंड शिफ्ट का जो पेपर था वो थोड़ा अच्छा ठीक था, लेकिन जो सबसे ज़्यादा जो टफ यहाँ पर पेपर देखने को मिला था वो थर्ड शिफ्ट में, जिन अभ्यर्थियों का एग्जाम थर्ड शिफ्ट में था उनका थोड़ा टफ था, जबकि जो चौथी पारी वाला पेपर था ये भी साथियों थोड़ा अच्छा लेवल का था, ठीक ठाक था, लेकिन जो सबसे ज़्यादा टफ था वो आपका थर्ड शिफ्ट का था। तो अब ऐसे में जो यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो फ़ायदा होने वाला है वो फ़ायदा यहाँ पर होने वाला है साथियों थर्ड शिफ्ट वाले अभ्यर्थियों को, ठीक है, जबकि जो नुकसान होने की संभावना है वो फर्स्ट शिफ्ट में होने की संभावना है। अब मैं आपको एक और बात बताता हूँ साथियों, उदाहरण देता हूँ यहाँ पर पटवारी भर्ती 2021 को लेकर। जो यहाँ पर पटवारी भर्ती 2021 थी, इस भर्ती में होता क्या है साथियों, जो नॉर्मलाइजेशन किया गया था उसमें यहाँ पर बहुत बड़ी संख्या में अनिश्चितता अनियमितता में देखने को मिली थी। और जो चौथी शिफ्ट वाले यहाँ पर अभ्यर्थी थे, फोर्थ शिफ्ट वाले, इनके यहाँ पर 10 से 15 नंबर तक यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन में कम देखने को मिले थे। और ऐसे में वो अभ्यर्थी लास्ट में फाइनल सिलेक्शन की दौड़ में, यानी कि जो दो गुना का रिजल्ट जारी किया गया था उसमें वो वहाँ पर बाहर हो गए थे। तो ऐसे में अगर यहाँ भी साथियों ऐसे ही होता है इसमें नॉर्मलाइजेशन में, तो जो अभी मैंने बताया था कि 40% जिन अभ्यर्थियों के नंबर आ रहे हैं वो भी सिलेक्शन की दौड़ से यहाँ पर बाहर हो सकते हैं। क्योंकि अब जैसे अभी मैंने बताया था कि 40% जैसे किसी अभ्यर्थी के मान लो 60 क्वेश्चन राइट हो रहे हैं, किसी के बासठ राइट हो रहे हैं, किसी के चौंसठ राइट हो रहे हैं, अगर दस से पंद्रह या बारह नंबर जो भी कम होते हैं तो ऐसे में स्वाभाविक है कि यहाँ पर फिर अभ्यर्थियों को इसमें नुकसान होने वाला है। तो ज़्यादा संभावना जो यहाँ पर है साथियों फर्स्ट शिफ्ट वाले अभ्यर्थियों को नुकसान होने की ज़्यादा संभावना है। और अगर नॉर्मलाइजेशन नॉर्मलाइजेशन यदि होता है साथियों तो बहुत ज़्यादा नुकसान होने की संभावना है, क्योंकि आपको पता है नॉर्मलाइजेशन में यहाँ पर साथियों लगभग बहुत बड़ी मात्रा में नंबर भी कम देखने को मिलते हैं, क्योंकि जो बोर्ड का जो नॉर्मलाइजेशन का जो सिस्टम है वो बहुत ही साथियों बेकार होने वाला है। और जल्दी इसकी आपको जो ऑफिशियल आंसर की है वो भी आपको बोर्ड की वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। और जैसे वेबसाइट पर ऑफिशियल आंसर की देखने को आपको मिलेगी तो आपको सबसे पहले हमारी ओर से साथियों सूचित कर दिया जाएगा। आशा करता हूँ जानकारी आपको अच्छी लगेगी, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट वीडियो के साथ। Thank you. जय श्री कृष्णा।